इंडिया न्यूज के डिजिटल चैनल इन खबर पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं राकेश पांडे। बात होगी पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान की, जहां पर कभी भी कुछ भी हो सकता है और वहां के हुक्मरान और प्रशासन के लोग कभी भी कुछ भी फैसला ले सकते हैं। ऐसा ही एक ताज़ा मामला सामने आया पाकिस्तान के लाहौर में। एक यूनिवर्सिटी है, University of Engineering and Technology यानी UET. दरअसल यहाँ के कुलपति की ओर से एक फैसला जारी किया गया और इस फैसले में कहा गया कि विश्वविद्यालय की जो कैंटीन है उसमें बॉयज़ और गर्ल स्टूडेंट्स एक साथ नहीं बैठेंगे। अब जैसे ही ये फैसला जारी किया गया, इसको लेकर नोटिस जारी किया गया, तो वहाँ पर इसका बड़े पैमाने पर विरोध शुरू हो गया। और उस विरोध में जो तर्क दिया जा रहा था वो तर्क ये दिया जा रहा था कि पड़ोसी मुल्क भारत चांद पर पहुंच रहा है, लेकिन पाकिस्तान जो खुद झंडे में चांद लगाकर बैठा है वो अपने यहाँ पाबंदियों को लगाने में व्यस्त है। इसको लेकर तमाम तर्क दिए जाने लगे। सोशल मीडिया पर इसका जमकर विरोध किया गया और साथ ही पाकिस्तान के हुक्मरानों को आईना दिखाया जाने लगा। आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि जब लैंडर से इसरो का संपर्क टूटा तो पाकिस्तान के मंत्री हैं फवाद, उन्होंने किस तरीके से निशाना साधा था भारत पर, प्रधानमंत्री मोदी पर और इसरो पर। उनको भी आईना दिखाया था वहां के सोशल मीडिया यूजर्स ने कि भारत ने कोशिश की है, करीब करीब सफल हुआ, लेकिन आप कर क्या रहे हैं। कुछ इसी तर्ज पर दरअसल विरोध किया गया यूनिवर्सिटी के इस फैसले का। हालांकि बढ़ते विरोध को देखते हुए विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से इस फैसले को वापस ले लिया गया और ये कह दिया गया, एक अलग नोटिस जारी की गई और उस नोटिस में साफ तौर पर यह कहा गया कि विश्वविद्यालय की कैंटीन में जो छात्र और छात्राओं के एक साथ बैठने पर प्रतिबंध लगाने वाला फैसला था उसे वापस लिया जाता है और तर्क यह दिया गया कि दरअसल ये फैसला कुलपति की जानकारी के बिना ले लिया गया था। अब सोचिए, पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान ऐसा ही है जहां पर उससे कुछ अच्छा तो करते बनता नहीं है, लेकिन पाबंदियां लगाई जाती हैं। और जो सोशल मीडिया यूजर्स हैं उन्होंने दिलचस्प तरीके से विरोध किया है। एक यूजर्स ने लिखा कि धार्मिक शिक्षा देने वाले मदरसों की तरह ही दरअसल इस यूनिवर्सिटी का भी नाम बदल देना चाहिए और दारुल उलूम इंजीनियरिंग लाहौर इसका नाम कर देना चाहिए। एक दूसरे यूजर ने ट्वीट किया कि ये एक त्रासदी है, हमारे विश्वविद्यालय इन्हीं सब बातों में लगे हैं, ऐसे वक्त में हम जिस हालात में हैं तो जाहिर सी बात है ऐसे ही फैसले आएंगे, इसमें ताज्जुब कुछ नहीं क्योंकि हम तो चांद पर जा नहीं सकते हैं। एक दूसरे यूजर ने लिखा, ट्विटर यूजर ने लिखा कि नए पाकिस्तान में भी छात्र छात्राओं की शिक्षा पर नहीं बल्कि लड़के और लड़कियों की अलग बैठने की व्यवस्था पर ध्यान दिया जा रहा है। तो क्या यही इमरान खान का नया पाकिस्तान है जिसकी वो बातचीत गाहे बगाहे करते रहते हैं? तो इस तरीके से जब विरोध बढ़ा तो यूनिवर्सिटी प्रशासन ने इस फैसले को वापस ले लिया है और ये कहा गया है कि दरअसल ये फैसला कुलपति की जानकारी के बिना लिया गया था, लिहाजा ऐसा कोई फैसला अब लागू नहीं होगा। कुल मिला जुलाकर पाकिस्तान ऐसा मुल्क जिसकी चर्चा हमने पहले की, जहां कभी भी कुछ भी हो सकता है और वहां के लोग कभी कुछ भी फैसला ले सकते हैं, उसे सबक लेनी चाहिए भारत से, भारत के मिशन से, बजाय कि इसकी आलोचना करें, क्योंकि खुद पाकिस्तान के लोग मानते हैं कि भारत अंतरिक्ष की कितनी बड़ी ताकत है। चलिए फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से जुड़ी अपडेट्स के लिए इन खबर के यूट्यूब पेज पर आप आते रहिए।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।